यीशु से आशीर्वाद प्राप्त करने के चार सरल तरीके। प्रिय भाई बहनों, आप सभी को जय masih की। प्रियो, आज हम जानेंगे कि हम यीशु से आशीर्वाद कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए इस आध्यात्मिक यात्रा को शुरू करते हैं। पहला तरीका है प्रार्थना करना। प्रार्थना के बारे में बाइबल वचन मत्ती 7:7 में कहा गया है कि तुम मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। अर्थात प्रार्थना हमें प्रभु यीशु से जोड़ती है। जब हम प्रार्थना में अपने दिल की बात करते हैं तो हमें उनकी आशीष का अनुभव होता है। जैसे एक बच्चा अपने माता-पिता से मांगता है, उसी तरह अगर हम भी स्वर्गीय पिता से सच्चे मन से मांगें तो वह हमें जरूर देता है। वह हमारी प्रार्थना को जरूर सुनता है। दूसरा तरीका है विश्वास करना। विश्वास के बारे में बाइबल वचन मत्ती 9:29 में कहा गया है कि तुम्हारे विश्वास के अनुसार तुम्हें दिया जाएगा। अर्थात यदि हम पूरी श्रद्धा के साथ विश्वास करते हैं तो हमें प्रभु यीशु का आशीर्वाद अवश्य मिलेगा। जैसे एक व्यक्ति ने यीशु से चंगा होने के लिए प्रार्थना की तो उसके विश्वास ने उसे चंगा कर दिया। तीसरा तरीका है सेवा करना। सेवा के बारे में बाइबल वचन मत्ती 25:40 में कहा गया है कि मैं तुमसे सच कहता हूं, तुमने मेरे इन छोटे से छोटे भाइयों में से किसी एक के लिए भी जो कुछ किया वह तुमने मेरे लिए किया। अर्थात सेवा करके हम यीशु के प्रति अपनी भक्ति दर्शाते हैं। जब हम जरूरतमंदों की मदद करते हैं तो हम उनके आशीर्वाद का अनुभव करते हैं। चौथा तरीका है क्षमा करना। क्षमा करने के बारे में बाइबल वचन लूका 6:37 में कहा गया है कि दोष मत लगाओ तो तुम पर भी दोष नहीं लगाया जाएगा, दोषी मत ठहराओ तो तुम भी दोषी नहीं ठहराए जाओगे, क्षमा करो तो तुम्हें भी क्षमा किया जाएगा। अर्थात दूसरों को क्षमा करना हमें आंतरिक शांति देता है और हमें प्रभु यीशु की कृपा का पात्र बनाता है। जब हम अपने दिल से क्षमा करते हैं तो हमें उनकी आशीष का अनुभव होता है। तो प्रियो, इस प्रकार प्रभु यीशु से आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए प्रार्थना, विश्वास, सेवा और क्षमा, ये चार सरल तरीके हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आमीन के साथ अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर साझा करें और परमेश्वर का आशीर्वाद पाने के लिए कृपया इस वीडियो को अन्य विश्वासी तक जरूर पहुंचाएं। धन्यवाद। प्रभु यीशु का आशीर्वाद आपके और आपके परिवार के ऊपर सदा बना रहे। आमीन।